हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका स्वागत करता हूं फिर से हमारे नए यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं, हम अब अपने पशुओं को Curazan forte या फिर कह सकते हैं Oxyclozanide साल्ट का, Fenbendazole साल्ट का दवा अपने पशुओं को कब देते हैं, जो कि Curazan नाम से मार्केट में आपको मिलता है। यह Curazan forte यानी Oxyclozanide किस किस काम में आते हैं, पशु को किस रोग में देते हैं, क्या फ़ायदा करता है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। उससे पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो। मैं एनिमल से रिलेटेड वीडियो आप सबके लिए लाता रहता हूं। दोस्तों आप देख सकते हो Curazan forte किस प्रकार से है और यह पैक दवा है। तो दोस्तों हम बात करेंगे, हम अपने पशुओं को डीवार्मिंग कराने के लिए इस Curazan forte का यूज करते हैं। यानी अगर हमारे पशु के पेट में कीड़े हो गए हैं तब हम इनको देते हैं। दोस्तों उसके साथ साथ दोस्तों हम एल अल्बोमार या फिर एल्बेंडाजोल साल्ट का दवा क्यों नहीं दे सकते, हम क्यों Curazan forte ही देते हैं। दोस्तों जो Curazan forte दवा होती है, जो दवा इस वीडियो में आप देख रहे हो दोस्तों, यह एक दवा है जो कि प्रेगनेंसी सेफ है, यानी आप अपने गाभिन पशु को भी दे सकते हो और बिना गाभिन पशु को दो दे सकते हो, यानी आप दोनों पशुओं को दे सकते हो। लेकिन दोस्तों जो अदर कंपनी की दवा आती है उसे आप गाभिन पशु को नहीं दे सकते हो। आप देख सकते हो किस प्रकार से यह Curazan forte दवा है। दोस्तों यह इस हंड्रेड एम एल का है और इस इसकी एम आर पी भी करीब हंड्रेड रुपीज़ रुपीज़ है। साथ ही साथ दोस्तों पेट में कीड़े कब होते हैं, दोस्तों हम हमें अपने पशु को हर 3 महीने पे डीवार्मिंग कराना चाहिए, यानी हर 3 महीने पे अपने पशुओं को कीड़े की दवा देनी चाहिए। कीड़े की दवा अगर दोस्तों आपका पशु गाभिन नहीं है तो आप कोई सा भी दवा दे सकते हो, लेकिन दोस्तों अगर आपकी पशु गाभिन है तो आपको दवा बहुत ही सोच समझ कर देना पड़ता है। इसलिए दोस्तों अगर आपकी पशु गाभिन है तो आप बिना झिझके अपने पशु को Curazan forte दे सकते हो। यह एक प्रेगनेंसी दवा सेफ दवा है। इसका प्रभाव आपके पशु पे किसी भी प्रकार का साइड इफेक्ट नहीं लाता है। दोस्तों यह एक प्रेगनेंसी सेफ दवा है। उसके साथ साथ दोस्तों इसका जो खास बात है, आप इसे अपने पशु को 6 महीने में एक बार भी दे सकते हो, लेकिन अदर कंपनी की दवा आपको अपने पशु को हर 3 महीने में एक बार देना पड़ता है। लेकिन दोस्तों इस दवा को आप 6 महीने में एक बार भी दे सकते हो। तो दोस्तों आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद हमारे यूट्यूब फैमिली मेंबर।